Good morning everyone, welcome to CivilStap. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से अगर हमें HPAS 2024 को टारगेट करना चाहिए, जो आज से तकरीबन 18 महीने की दूरी पे है, तकरीबन डेढ़ साल के टाइम फ्रेम के बाद ये पेपर कंडक्ट किया जाएगा, तो इसके लिए क्या रियलिस्टिक प्लान ऑफ एक्शन हम लोगों ने ड्रॉ करना है। और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग ये भी जानेंगे कि क्यों इतनी भारी संख्या में इतनी मेहनत करने के बाद भी विद्यार्थियों का चयन इस examination में नहीं हो पाता है, क्या वो रीजंस हैं, क्या वो पिटफॉल्स हैं जिनकी वजह से काफी लंबी समय की तैयारी के बाद सिलेक्शन नहीं पॉसिबल हो पाता, और किस वजह से किसी विद्यार्थी का मात्र एक या दो साल में, जैसे इस बार हम लोग कई बार उदाहरण देते हैं कि रश्मि शर्मा जिन्होंने ऑल दो तैयारी 33 की एज में स्टार्ट करी और 35 की एज में तैयारी को वाइंड अप भी कर लिया और इस साल रैंक 6 हासिल करी है। ऐसे ही क्षितिज राणा जिन्होंने 23 साल की एज के अंदर इस examination को क्वालिफाई किया, और कई लोगों ने काफी लंबे समय की तैयारी के बाद भी examination को क्वालिफाई किया। तो हम लोग देखेंगे कि क्या एक ऐसा प्लान ऑफ एक्शन ड्रॉ किया जा सकता है, एक ऐसा टाइम टेबल बनाया जा सकता है, एक ऐसी स्ट्रेटेजी बनाई जा सकती है जो आपको इस examination को मिनिमम पॉसिबल टाइम में क्वालिफाई करने में हेल्प करे। अभी से अगर हम लोग तैयारी को स्टार्ट करें तो मैं कहता हूं कि आप एक साल फर्स्ट अटेम्प्ट में, डेढ़ साल की तैयारी के बाद फर्स्ट अटेम्प्ट में इस पेपर को आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर ये जो बनाया गया प्लान ऑफ एक्शन है इसको आप बहुत रिलीजियसली फॉलो करें, राइट। तो आज इस सेशन के माध्यम से हम इन सारे पहलुओं पर जरूर जो है रोशनी डालेंगे और ये जानेंगे कि कैसे कम समय में पेपर को निकाला जाए, एफिशिएंटली और इफेक्टिवली पढ़ाई को परस्यू किया जाए, नोट्स कैसे बनाए जाएं, रिवीजन कब की जाए। तो ये जो सारे अलग-अलग ऑर्गन्स हैं इस examination के, इन सब पे हम जो है एक दृष्टि डालेंगे। ऐसे ही अभी तक हमने ये भी देखना है कि कुछ ऐसी वजहें थी जिसकी वजह से बच्चे इस examination को क्वालिफाई नहीं कर पाते, तो हमें जरूर उन कारणों को भी जानना पड़ेगा कि क्यों बच्चे इस examination को नहीं क्वालिफाई कर पाते हैं या क्यों कुछ बच्चे एक साल डेढ़ साल की तैयारी में क्वालिफाई कर लेते हैं। तो क्या इनहेरेंटेड, इनहेरेंट एडवांटेजेस लेके कुछ बच्चे इस तैयारी में उतरते हैं और कुछ बच्चे जो हैं कुछ डिसएडवांटेज पोजीशन के अंदर होते हैं जब इस तैयारी को स्टार्ट करते हैं। तो हर प्रकार के बच्चे की तैयारी का जो ट्रेजेक्टरी होगी that will be very different, क्योंकि इस तैयारी में आप बहुत एक आसान तरीके से इसको समझिए कि मेरे ऊपर अगर ये छत है और ये छत ये examination की चरम सीमा है जो आपको सिलेक्शन दिला सकती है, तो हर बच्चा डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से इस छत की तरफ परस्यू करता है। कोई इस ऊंचाई से परस्यू करता है तो कोई इस ऊंचाई से परस्यू करता है। हमें अपनी पोजीशन को जरूर आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए कि हम कितनी दूरी पे हैं अपने लक्ष्य से। जब हमें ये निर्धारित हो जाएगा कि हम कितनी दूरी पे हैं अपने लक्ष्य से, हमें अपने लक्ष्य तक पहुँचने का रास्ता काफी हद तक साफ दिखाई देने लगेगा। अगर हम ये नहीं गौच कर पाए कि हम कितनी दूरी पे हैं अपनी छत से, तो आप ये समझिए कि आपका जो ट्रेजेक्टरी है, आपका जो रोड मैप है, वो ठीक तरह से आपने नहीं बनाया है। आपने किसी और को मद्देनजर में रखते हुए वो रोड मैप को बनाया है। फॉर एग्जाम्पल, हम लोग देखते हैं कि कई सारे टॉपर्स इवन हमारे चैनल पे, अन्य यूट्यूब चैनल पे आपको दिखेंगे जो बताते हैं कि उन्होंने ऐसे तैयारी करी, उन्होंने वैसे तैयारी करी, लेकिन आपको समझना पड़ेगा शायद जो उसकी तैयारी का तरीका है वो आपकी तैयारी का तरीका नहीं हो सकता, क्योंकि उसकी तैयारी का तरीका वो उसके अनुसार था, वो उसके पोटेंशियल के अनुसार था, वो उसके एडवांटेजेस के अनुसार था, वो उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, उसकी फैमिली एनवायरनमेंट, उसकी सोशल कंडीशंस, उसकी इकोनॉमिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग था। तो आपको अपनी सोशल कंडीशंस, अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस, अपनी ज्योग्राफिकल कंडीशंस, इन सारी ही चीजों को मद्देनजर में रखते हुए अपना रोड मैप कार्व आउट करना पड़ता है, जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ छात्र ये आइडेंटिफाई करने में भी फेल हो जाते हैं कि उनका रोड मैप क्या होना चाहिए। जो तैयारी हम लोगों ने अपने समय में की, हमने भी शायद यही कुछ गलतियाँ करी हैं। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से शायद मैं आपको एक बेहतर क्लैरिटी दे पाऊँगा किस तरह से तैयारी को करना चाहिए। लगातार मैं इस तरह के वीडियो कंडक्ट करता रहता हूं जिसके अंदर हम लोग जो है नोट्स कैसे बनाएँ, लास्ट मोमेंट रिवीजन कैसे करें, prelims के लास्ट चरण को कैसे परस्यू करें, मेंस के लास्ट चरण को कैसे परस्यू करें, इन सारे ही बातों का ध्यान रखते हैं। क्लियर? अब इसी के अंदर हमने देखना है कि अगर minimum possible time that is first attempt सन 2024 में, जो आज से 18 महीने की दूरी है, उसको हम लोग किस प्रकार से अगर तैयार करें ताकि ये पेपर निकलने की संभावनाएँ हमारी मैक्सिमाइज हो जाए। तो what should be our road map. तो इसी रोड मैप को मैंने पाँच अलग-अलग अंगों में डिवाइड किया है, पाँच अलग-अलग हेडिंग्स में डिवाइड किया है। जो व्यक्ति बहुत सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं, जो पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं, वो भी शायद इतने सारे ये जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को जरूर नोट डाउन कीजिए और इसके थ्रू अगर आप तैयारी को करेंगे तो आपकी तैयारी काफी रोबस्ट होगी और ये तैयारी ऐसा है जो कम समय में आपको रिजल्ट देगी। तो इन पॉइंट्स में, इन हेडिंग्स के ऊपर आज हम लोग चर्चा करेंगे। जो लोग रियली इस examination को क्वालिफाई करना चाहते हैं, जो बहुत पैशनेट हैं इन सर्विसेज में जाने के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन को हासिल करने के लिए, उनको बहुत सीरियसली ही आज के सेशन को परस्यू करना चाहिए, इन नोट्स को बनाना चाहिए। यही फर्क है एक सिलेक्शन और नॉन सिलेक्शन कैंडिडेट का, the lack of seriousness in the candidate. अगर मैं बोलता हूँ इस examination में, जैसे हम डेटा की भी बात करेंगे, लेवल ऑफ कंपटीशन की भी बात करेंगे, तो उसमें बताएँगे कि मैक्सिमम बच्चे जो फर्स्ट स्टेज है उसको क्वालिफाई करने में भी नाकामयाब होते हैं मल्टीपल फैक्टर में से।
और उसमें से एक बहुत बड़ा फैक्टर ये है कि हम कंपटीशन के लेवल को नहीं पहचान पाते। इन सारी बातों पे भी आज हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात है, सबसे पहला पॉइंट जो है हमारी चर्चा का, जिसमें मैं बोल सकता हूं कि हमेशा इस examination की तासीर को पहचानिए। तासीर का मतलब क्या है कि examination की अंडरस्टैंडिंग को पहचानिए। तो अंडरस्टैंडिंग क्या है examination की? जैसे इस examination में हम लोग जब भी इस examination को स्टार्ट करने के बारे में सोचते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि चलो हमने कुछ NCERTs पढ़ लेते हैं, है ना, किसी टॉपर ने कुछ चुनिंदा किताबें बताई हैं, हम उन किताबों को पढ़ लेते हैं। तो इस तरीके से हम इस पेपर में सीधा ड्वेल कर जाते हैं, सीधा कूद जाते हैं। हमें सबसे पहले कभी भी, मैं बार-बार बहुत सिंपल एग्जांपल से आप लोगों को बात करता हूं कि आप लोगों ने, हम चंडीगढ़ में रहते हैं, अगर हमें चंडीगढ़ से शिमला जाना है तो हम शिमला जाने के लिए भी प्लानिंग करते हैं। हम शिमला जाने के लिए गाड़ी की व्यवस्था करते हैं कि बस से जाएंगे कि अपनी कार से जाएंगे। अपनी कार से जाना है तो उसमें पेट्रोल भरवा के रखना है, टायरों में हवा भर के रखनी है, ठंडा कपड़ा लेकर जाना है, बर्फ गिरी हुई है, है ना। तो ये सारी चीजें कि सुबह जाना है तो कितने बजे जाना है, रास्ते में कहाँ पे हॉल्ट होगा, शिमला में जाएंगे तो कहाँ पे रुकेंगे, कितने दिन रुकेंगे, क्या कहाँ घूमेंगे, कितने लोगों से मिलेंगे। तो ये सारी व्यवस्था हम लोग घर से सोच के जाते हैं। जो शिमला हमने दो दिन के लिए जाना है और जो हमारी तैयारी है जिससे हमारी जिंदगी बदल सकती है, जिससे हम अपनी दिशा, जिंदगी को एक नई दिशा, एक नए आयाम पे लेके जा सकते हैं, उस तैयारी को क्या हम लोग ऐसे स्टार्ट कर दें कि उसके पीछे कोई प्रॉपर प्लानिंग ना हो, उसके पीछे कोई प्रॉपर स्ट्रैटेजी ना हो? क्या हम अपने को पहले ही फेल करने के लिए तैयार तो नहीं कर रहे हैं? तो हमें इन बातों को भी समझना पड़ेगा। तो हमें देखना है इस examination में थ्री स्टेज प्रोसेस है, तीन स्टेजेस इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। स्टेजेस का क्या मतलब है? पहली स्टेज है जिसके अंदर, जिसको बोला जाता है prelims examination है। prelims examination का मतलब प्रीलिमिनरी examination, जिसमें मूल तौर पे दो सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। एक सब्जेक्ट है जनरल स्टडीज, सामान्य ज्ञान, दूसरा सब्जेक्ट है C SAT, civil services aptitude test. CGS जो सब्जेक्ट है जिसके अंदर बाकी के सारे सामान्य ज्ञान के इतिहास है, भूगोल है, समाजशास्त्र है, ये सारे अर्थव्यवस्था के सब्जेक्ट्स हैं। तो ये सारे subject history, geography, polity, economy, general science, environment, disaster management, Himachal GK, current affairs, ये सारे जो सब्जेक्ट हैं ये जनरल स्टडीज को बनाते हैं। दूसरा पार्ट है जिसको सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट बोला जाता है, जिसके अंदर मैथमेटिक्स है, जिसके अंदर रीजनिंग है, जिसके अंदर इंग्लिश है। इस तरह से दो पेपर दो दो घंटे के एक ही दिन में कंडक्ट किए जाते हैं, जिसको बोला जाता है स्टेज वन। स्टेज वन में अब देखो, इसी के साथ हमें यह भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कितने बच्चे इस पेपर को कंडक्ट, कितने बच्चे इस पेपर में बैठते हैं। उसी के तहत आप देखिए कि लेवल ऑफ कंपटीशन इस पेपर के अंडरस्टैंडिंग का एक अहम हिस्सा है। लेवल ऑफ कंपटीशन का क्या मतलब है कि हमें यह भी देखना चाहिए कि स्टेज वन में जैसे इस साल सत्तर हजार से ज्यादा बच्चों ने फॉर्म को भरा, more than seventy thousand student has filled the form, लेकिन पेपर तक पहुँचने वाले बच्चे रह जाते हैं तीस हजार और कुछ भी मात्रा नहीं है कि मींस अपने आप सीरियसनेस का पता चलता है कि बाकी सारे बच्चे ऐसे भी यूट्यूब पे कोई वीडियो देख लिया, कभी कुछ देख लिया, चलो जो है पूरा हिमाचल सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो हम भी कर ले रहे हैं। तो आपको इन्हीं नंबर से हमारी सीरियसनेस का पता चलता है। तो आप देखिए सत्तर हजार में से पेपर देने जो पहुंचेंगे, ये मैं हायर साइड पे बता रहा हूं तीस हजार। पिछले साल कोविड के समय में अट्ठारह हजार बच्चों ने पेपर दिया था मात्र, तो तीस हजार बच्चे लेट्स अज्यूम कि prelims के पेपर में बैठते हैं। इस तीस हजार में से भी जो prelims को क्वालिफाई करते हैं, जैसे इस साल हमारे काफी सारे बच्चों ने क्वालिफाई किया है, तकरीबन तकरीबन ये मान के चलिए पांच सौ उन्नीस बच्चों ने prelims को क्वालिफाई किया out of thirty thousand who has appeared in the examination, who have appeared in the examination. तो आप देखिए केवल इतनी सी संख्या है जो prelims को क्वालिफाई करते हैं बच्चे। तो आप देखेंगे कि मुट्ठी भर भी ये संख्या नहीं है, अगर आप देखेंगे तकरीबन दो परसेंट से भी कम ये मात्रा है, तीस हजार के दो परसेंट से। अगर इससे कंपेयर करा जाए तो वन परसेंट से भी कम बच्चे हैं जो prelims को क्वालिफाई करते हैं। तो मींस यहाँ पे निन्यानवे प्रतिशत बच्चे इवन prelims को भी क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, केवल एक प्रतिशत बच्चे हैं जो prelims को क्वालिफाई कर पाते हैं। तो हमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए हम किस प्रकार के examination में जा रहे हैं, हमें पता होना चाहिए कि लेवल क्या है examination का, कंपटीशन का। आप देखिए कि हिमाचल के अंदर जो भी विद्यार्थी एक ग्रेजुएशन करेगा, पोस्ट ग्रेजुएशन करेगा, वो जरूर एक बार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की तरफ जाना चाहेगा। जो अब देखिए कौन जाना चाहेगा, ये वो बच्चा है जो शायद ग्रेजुएट हो रहा है हर साल, लेकिन हर साल हर बच्चे ने फॉर्म तो भरा लेकिन उसके अंदर उतनी सीरियसनेस नहीं थी, तो वो पहुँचा नहीं पेपर देने। जो पहुँचा इसका मतलब वो कुछ तो सीरियस है बाकी बच्चों से। तो ऑलरेडी जो किसी यूनिवर्सिटी का टॉपर है, किसी स्कूल का टॉपर है, थ्रू आउट टॉपर है, जो रैंक वन है, रैंक टू है, रैंक थ्री है, ऐसे सारे विद्यार्थियों को अपने आप से उम्मीदें हैं। जो टॉप टेन, टॉप फिफ्टीन रैंकर होता है उनको ज्यादा उम्मीदें हैं, उनके पेरेंट्स को भी ज्यादा उम्मीदें हैं। तो आप समझिए इस examination में ये बात क्यों बता रहा हूं, लेवल ऑफ द examination से हमें ये पता चलता है कितना क्वालिटेटिव बच्चा इस examination में अपीयर होगा। तो जितना ज्यादा क्वालिटेटिव बच्चा इस examination में अपीयर होगा उतना ये पेपर डिफिकल्ट होता जाएगा क्लियर करने के लिए, क्योंकि आपके लिए ये कॉम्पिटिटिव examination है। ये ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें आपने नब्बे परसेंट लाने हैं। आपकी लड़ाई केवल एग्जाम के पेपर से नहीं है, बाकी विद्यार्थियों से भी है जो इसमें अपीयर हो रहे हैं। तो हमें औरों से भी बेहतर होना है, ना कि केवल पेपर में बेहतर परफॉर्म करना है। तो आप इस बात को समझिए कि इसमें बहुत क्वालिटेटिव बच्चा हिमाचल का अपीयर होने वाला है। तो मींस अगर आप इस examination को गंभीरता से शुरू करें तो बेहतर है।
ये बात मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आप देखिए कि हम लोग हमेशा बात करते हैं कि हमने अपने चैनल पे भी इतने टॉपर्स को डाला, पिछले जो है अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स ने अपने वहां से निकले हुए छात्रों के बारे में बताया, उनकी वीडियोस को शेयर किया। आप देखिए कि हम केवल चुनिंदा टॉपर्स की देखते हैं, हम कभी नहीं देखते, जैसा मैंने बोला कि 30,000 में से 500 बच्चा prelims को क्वालिफाई कर रहा है, जो 29,500 बच्चा नहीं क्वालिफाई कर रहा उसके बारे में कोई बात नहीं करता। आप देखिए कि सबसे मींस 99% बच्चा इस पेपर के prelims को नहीं क्वालिफाई कर पाता। तो मींस इस ये एक ऐसा examination है जिसमें बहुत भारी चांसेस हैं कि आपका ये पेपर क्लियर नहीं होगा। आप देखिए 99% is the failure rate in the very first stage, that is the prelim stage. तो बहुत कॉम्पिटिटिव है। तो आप इस, क्यों मैंने ये बात बोली है कि अगर आप इस examination के बारे में सोचते भी हैं और अब आप अपनी यूथ का एक बहुत बड़ा समय इस examination को देते हैं, तो आपने इस बात का भी ध्यान रखना है कि ये जो examination है, इस examination को पूरी गंभीरता से आपने देना है, नहीं तो you are going to waste the youthful years of your life in this very examination और आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा अगर आप गंभीरता से examination को नहीं फॉलो करोगे। तो मींस इस पेपर को अगर आपने देना है तो पूरी शिद्दत से, पूरे पैशन से, पूरी गंभीरता से और पूरा समय जब देना है तो इस पेपर में पूरी जी जान लगा देनी है। इस तरीके से पेपर को तैयार कीजिए। नहीं तो मैं बार-बार कहता हूं कि बहुत अच्छा है कि आप इस तैयारी को मत कीजिए, क्योंकि इससे आपके ऑल्टरनेट करियर, ऑल्टरनेट रास्ते बंद होते जाते हैं। और एक और चीज हमें मानना पड़ेगा कि हमें अपना लेथार्जिक एटीट्यूड और कैजुअल एटीट्यूड इस examination में बिल्कुल नहीं चलता, क्योंकि मैंने हिमाचल के अंदर एक चीज देखी है कि people are very very easy with wasting years in of their life during the preparation of the government job. और एक ये मान के चलन है हिमाचल के अंदर कि अगर एक एवरेज गवर्नमेंट जॉब भी पानी है जिसके लिए बहुत मेहनत नहीं लगती, बहुत समय नहीं लगता, उसको क्लियर करने में भी लोग चार चार पांच पांच साल लगा देते हैं, which is the utter waste of their youthful life. तो क्योंकि एक ये चलन है कि इजीनेस है कहीं ना कहीं एटीट्यूड में, आपको समझना पड़ेगा with the passage of time जो नया बच्चा आ रहा है वो आपसे बेहतर है, वो ज्यादा शार्प है, उसमें एनर्जी लेवल ज्यादा है। तो आप जितना ईज में आते जाएंगे इस पेपर में, उतने ज्यादा आपकी पॉसिबिलिटी घटती जाएगी with the passage of time, क्योंकि नया बच्चा आएगा। ये जो 70,000 बच्चा है, हमारे टाइम पे 30,000 बच्चा फॉर्म भरता था और उसमें से भी ग्यारह बारह हजार बच्चा पेपर जाता था देने। और आज देखिए पिछले 8-10 सालों के अंदर ये नंबर डबल हो चुका है। अगले 2-3 साल में ये नंबर और बढ़ेगा। तो आप समझिए with the passage of time the things will become more competitive. जितने ज्यादा विद्यार्थी इस पेपर में बैठ रहा है उसके अनुसार आपकी वैकेंसीज नहीं आती हैं। तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना है। ये मैं बार-बार इसलिए आपको आगाह कर रहा हूं क्योंकि मैंने देखा है कि लोग इस पेपर को शायद जितनी पैशन और जितनी सीरियसनेस की जरूरत है उतनी सीरियसनेस नहीं देते हैं, राइट। तो इसलिए जब वो लास्ट में देखते हैं तो पेरेंट्स को शायद ऐसा लगता है, क्योंकि पेरेंट्स तो उसको देख रहे हैं, उनके हिसाब से तो आपने 4 साल दिए हैं, उनको लगता है कि शायद आपका भाग्य अच्छा नहीं था, एक्स फैक्टर था, वाई फैक्टर था, जिसकी वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाया है। लेकिन जो मूलतः कारण है वो प्राइमरली है कि आपने शायद उतनी शिद्दत, उतनी स्ट्रैटेजी, उतने पैशन से इस तैयारी को नहीं किया था, जो कि later stage of in your life you will realise this very fact, right. तो इस तरह से हम इस पेपर की अंडरस्टैंडिंग को जरूर समझ लें कि कंपटीशन क्या है और पेपर की तासीर क्या है। ऐसे ही सेकंड स्टेज है। सेकंड स्टेज एक ऐसा, जैसे फर्स्ट स्टेज में मैंने बोला prelims examination है, ये examination ऑब्जेक्टिव टाइप का है। ऑब्जेक्टिव टाइप मींस आपको क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में मिलेंगे, आपने 4 में से किसी एक क्वेश्चन को सिलेक्ट करना है, रिलेटिवली इजी है। अब इससे जो कठिन पेपर है, ये जो 519 बच्चे prelims को क्वालिफाई करते हैं, ये बच्चे जाके Mains examination को लिखेंगे। Mains examination जैसा आपके यूनिवर्सिटी के examination है, सब्जेक्टिव एग्जाम है। इस सब्जेक्टिव एग्जाम में टोटल 7 पेपर होंगे जो अगले 6 से 7 दिनों तक चलेंगे, जिसमें 2 ऑप्शनल के पेपर हैं, सब्जेक्ट एक है लेकिन पेपर 2 किए जाएँगे, 3 जनरल स्टडीज के पेपर हैं, 2 लैंग्वेजेस के पेपर हैं और एक एसे राइटिंग का पेपर है। तो इस तरह से टोटल 8 पेपर इसके अंदर कंडक्ट किए जाएँगे। तो कॉम्पिटिटिव पेपर है, इसमें स्कोर करके लाना है और साथ ही साथ 3-3 घंटे के पेपर हैं, तो टाइम टेकिंग है। इस 519 में से तकरीबन तकरीबन केवल 50 बच्चे ही हैं जो Mains को क्वालिफाई करते हैं। तो आप देखिए इसका भी 10% रह गया। अगर इस 50 को कंपेयर करो 30,000 से, तो आप देखिए कि कितना कम परसेंटेज यहां तक पहुँचा है। तो 0.01% बच्चा जो है यहां तक पहुँचता है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं it's a very highly competitive paper. इन 50 में से भी जो इंटरव्यू देने के लिए गए हैं, फाइनली जो थर्ड स्टेज को भी क्लियर करेंगे वो होंगे 16 से 20 डिपेंडिंग अपॉन द सीट्स। केवल इतने बच्चे हैं जो फाइनल मेरिट में आएँगे। तो 30,000 में से जो बच्चे बच्चे हैं वो हैं 16 से 20। That's why we need to take this paper very very seriously, क्योंकि आप देखिए कि सिलेक्शन रेट कुछ भी नहीं है इस पेपर के अंदर। तो मींस अगर आप इस पेपर के बारे में सोच रहे हैं तो आपने पूरी गंभीरता से, पूरी शिद्दत से इस पेपर के बारे में सोचना। तो आपको इस पेपर की अंडरस्टैंडिंग होना जरूरी है। आपको इस पेपर में बैठने वाले कॉम्पिटिटिवनेस के बच्चे जो हैं, जितने हाईली कॉम्पिटिटिव बच्चे इस पेपर में बैठ रहे हैं, आपको देखना चाहिए, क्योंकि हम लोग लगातार उन बच्चों से मिल रहे हैं, लगातार हम उनके साथ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, जो सेकंड स्टेज का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है, थर्ड स्टेज इंटरव्यू, जिसको इंटरव्यू लोग बोलते हैं लेकिन असली नाम इसका है PT, that is personality test.
जिसके अंदर एक डिफरेंट सेट ऑफ एटीट्यूड, एक different set of communication skills, एक धैर्य, एक ऑनेस्टी, एक ईमानदारी आपकी पर्सनैलिटी के अंदर, एक सिंसेरिटी आपकी पर्सनैलिटी के अंदर, एक मॉडेस्टी आपकी पर्सनैलिटी के अंदर देखी जाती है। तो इसके लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट है, इसके लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट है, इसके लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट है। तो आप जब भी इस तैयारी को शुरू कीजिए तो आप इसे एंड टू एंड देखिए कि हर स्टेज में एक डिफरेंट रिक्वायरमेंट है। और जब आप इस तैयारी को शुरू कीजिए तो आप इस अवेयरनेस और कॉन्शियसनेस के साथ कीजिए कि आप सारी स्टेजेस को क्या ठीक से केटर कर रहे हैं, जो हर स्टेजेस को क्लियर करने के लिए रिक्वायरमेंट है, क्या आप उन सारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही अपनी तैयारी को करते हैं। तो ये सारी बातों का आपने ध्यान रखना है जब तैयारी को शुरू करना है। सेकंड इसमें है जो मैंने साथ साथ ही आपको बताया, लेवल ऑफ कंपटीशन आपको जरूर पता होनी चाहिए, ये नंबर पता होने चाहिए। जब आप तैयारी शुरू करें अपने टेबल के सामने इन नंबर्स को जरूर लगा लीजिए, ये आपको हमेशा मोटिवेट करेंगे। ये जो सिंगल डिजिट्स और इस 16 और 20 में से भी अगर एसडीएम की सीट देखा जाए तो 5 से 8 सीट हैं जो केवल एसडीएम की है, कुछ भी सीट्स नहीं है। तो आप देखिए अगर टॉप 5 के अंदर आपने आना है तो it's a very very difficult process. तो आपने मीन्स केवल इस पेपर को क्वालिफाई नहीं करना, आपने इस पेपर को टॉपर्स की तरह क्वालिफाई करना है ताकि आपको दोबारा इस पेपर को ना देना पड़े, रैंक इंप्रूवमेंट के प्रोसेस में ना घुसना पड़े। इसीलिए ये बहुत कॉम्पिटिटिव पेपर है। अब इसमें जो हमें चीजों को समझना है कि अब इशू क्या है कि क्यों ये पेपर निकालना कठिन है। जो मैंने बार-बार एक बात बोली है कि just locate yourself, gauge your position, means आप जरूर इस पेपर में देखिए कि आप ये पेपर, कुछ बच्चे जो मैंने बोला 23 साल की एज में 1.5 साल के अंदर, 2 साल के अंदर निकालते हैं पेपर को, कुछ बच्चे इस पेपर को कभी नहीं निकाल पाते हैं। फर्क क्या है? अलग-अलग पहलू में फर्क है। पहला फर्क है कि सबका इतिहास अलग है, सबके सोशल कंडीशंस अलग है। सोशल कंडीशंस का मतलब है कि सोशल आर्थिक स्थिति सबकी सेम नहीं है। उससे फर्क क्या आता है? बेसिक जो इकाई है हमारी पूरे एकेडमिक सिस्टम में हमारे लिए, वो है हमारा स्कूलिंग सिस्टम। क्योंकि कुछ बच्चे कॉन्वेंट एजुकेटेड हैं, कुछ बच्चे गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ के आए हैं। अब इसकी वजह से देखो हर किसी के अंदर डिफरेंट लेवल ऑफ ईगरनेस और पैशन है पेपर में, लेकिन हमें इस बात का भी समझना पड़ेगा कि कुछ बच्चे अपनी भाषा, लैंग्वेज, अपने कॉन्सेप्ट्स को लेके बेहतर तैयार हैं इस examination में, क्योंकि पेपर के अंदर जो दूसरी स्टेज है जिसमें आंसर राइटिंग है उसमें लैंग्वेज की जरूरत है, उसमें कॉन्सेप्ट बिल्डिंग की जरूरत है। तो कुछ बच्चों की स्कूलिंग बेहतर होने की वजह से शायद उनकी भाषा में पकड़ ज्यादा अच्छी है, तो वो अपनी बात जब लिखते हैं तो ज्यादा एक्सप्रेसिव होकर लिखते हैं, बहुत अच्छा कम्युनिकेट करते हैं। जब वो अंग्रेजी बोलते हैं या हिंदी भी बोलते हैं, बहुत अच्छे सलीके और तरीके से बोलते हैं। तो मीन्स उनकी इनहेरेंट लैंग्वेजेस जो कि स्कूल के एक बिल्डिंग का, स्कूल के स्कूल में बिल्ड होने का काम है, एक आपके सोशल एनवायरनमेंट, आपके फैमिली स्ट्रक्चर से बिल्ड होता है, वो शायद उनको थोड़ा सा बेहतर मिला है। कुछ बच्चे हैं जिनको वो बेहतर प्रिविलेज नहीं मिली है। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि हम कौन सी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं। जब हम अपनी कैटेगरी के आइडेंटिफाई करेंगे, कैटेगरी का मतलब है जब हम अपनी पोजीशन को आइडेंटिफाई करेंगे, तब हमें पता चल जाएगा कि हमारे लिए कौन सा रास्ता बेटर रहेगा। क्या हम उस रास्ते पे चलने का प्रयास तो नहीं कर रहे जिसमें ये बच्चा कर रहा है, क्योंकि इसके पास कुछ इनहेरेंट एडवांटेज है। अगर ये इस रास्ते पे चलता है, जरूरी नहीं है आपको भी सेम रास्ते पे चल के सक्सेस मिल जाए। तो इस बात का हमने ध्यान रखना है कि हमने अपनी स्कूलिंग को कंपेयर करना है, अपने कॉलेजेस को कंपेयर करना है, अपने सब्जेक्ट्स को कंपेयर करना है, अपने सोशल बैकग्राउंड को कंपेयर करना है, तब जाके आपने किसी भी टॉपर से अपने को रिलेट करने का प्रयास करना है, राइट। तो आपको हमेशा अपनी पोजीशन का पता होना चाहिए। दूसरी बात यह है आपकी हिस्टोरिक पोजीशन। दूसरा है आपको अपनी करंट स्थिति के बारे में पता होना चाहिए, करंट पोजीशन का आपको पता होना चाहिए। करंट पोजीशन में जैसे इस examination को कौन लोग तैयार करते हैं और कौन लोग क्लियर करते हैं, मैं क्लियर कट बता रहा हूं। इस examination में मैक्सिमम लोग जो क्वालिफाई कर रहे हैं उनमें से बहुत बड़ी मात्रा में लोग हैं जो है Freshers. अब Freshers क्यों इस examination को क्वालिफाई करते हैं? Freshers का मतलब है जिन्होंने कॉलेज को पास आउट करा और तैयारी को स्टार्ट किया। जैसे ओशन का हम एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे क्षितिज राणा का लेते हैं, विपिन का एग्जाम्पल लेते हैं, ये लोग Freshers हैं, है ना। ऐसे ही कार्तिकेय का एग्जाम्पल लेते हैं, ये Freshers हैं। Freshers मींस इन्होंने फुल टाइम अपनी तैयारी को परस्यू करा। तैयारी करते करते इनमें से कई लोग हैं जो किसी जॉब में लैंड अप करके, जैसे कार्तिकेय है अलाइड इंस्पेक्टर है, कार्तिक इस बार जो है इंटरव्यू दिया इन्होंने, अलाइड इंस्पेक्टर हैं। बहुत सारे लोग इसमें से अलाइड के अंदर ऑलरेडी घुसे हुए, तो उन्होंने तैयारी एचएस की करी थी, बीच में अलाइड का पेपर निकला, अलाइड भी क्लियर किया और आगे एचएस की तैयारी को कंटिन्यू रखा। लेकिन बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने थ्रू आउट अपनी तैयारी केवल जॉब में रहते हुए करी है, बहुत कम है। हम लोग कह तो देते हैं कि बच्चे कहते हैं कि we were working professional, लेकिन they were working professional in between their preparation, but while they have started their preparation back two back two to three years back when they were freshers, when they were dedicating complete eight to ten hours to the studies. तो उन्होंने जब अपनी तैयारी को शुरू किया, उन्होंने उस समय तैयारी को शुरू किया जब वो फुल टाइम तैयारी कर रहे थे, और उसके बाद बीच में उनकी नौकरी लगी है। दोनों बातों में फर्क है कि किसी ने नौकरी में ही तैयारी शुरू करी हो, इसका मतलब उसने शुरू में, जो एक बच्चा जिसने कॉलेज से इमीडिएटली निकल के 10-10 घंटे पढ़ा हो, बीच में उसकी कोई नौकरी लगी, फिर उसको 5 घंटे पढ़ रहा है, लेकिन उसने शुरू के एक साल 10-12 घंटे पढ़ लिया है। एक बच्चा है जो नौकरी में ही तैयारी को शुरू कर रहा है और वो केवल 4 से 5 घंटा पढ़ रहा है, उसकी पढ़ाई और तैयारी में डिफरेंस आ जाएगा। तो हमें इस बात को समझना है कि अगर हम वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो हमारा course of action should be entirely different. जैसे वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए मैं कभी भी सेल्फ स्टडी नहीं प्रमोट करता, जिसपे हम बाद में भी आएंगे। मैं किसी भी हाउसवाइफ को सेल्फ स्टडी नहीं प्रमोट करता, जिसमें मैं बाद में आएंगे। मैं आज की डेट में एक्स सर्विसमैन को भी सेल्फ स्टडी नहीं प्रमोट करता। उसके कुछ वजहें हैं, ऐसा नहीं है कि इससे सिलेक्शन नहीं होता। मैं एग्जांपल देता हूं आपको प्राइम रश्मि, इस साल उन्होंने 33 की एज में तैयारी शुरू करी, सेल्फ स्टडी से पेपर को क्वालिफाई किया। बहुत सारे Abhishek Barwal सेल्फ स्टडी से पेपर को क्वालिफाई किया। बहुत सारे बच्चे पेपर को सेल्फ स्टडी से ही क्वालिफाई करते हैं, लेकिन उमेश्वर राणा सेल्फ स्टडी से पेपर को क्वालिफाई किया, एक्स सर्विसमैन। लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि शायद अगर एक बच्चे को हम देखें जिसने सेल्फ स्टडी से क्वालिफाई किया, तो उसके पीछे 200 ऐसे लोग हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी से क्वालिफाई नहीं किया। आप हमेशा टिप ऑफ द आइसबर्ग देख रहे हैं हर जगह, क्योंकि हम हर जगह केवल टिप ऑफ द आइसबर्ग देख रहे हैं। हम उन, उन बच्चों का इनहेरेंट पोटेंशियल, रश्मि का inherent potential was very different. She has worked in an MNC, Infosys में उन्होंने 10 साल लगाए हैं, जिससे उनके leadership skill, interview skills, answer writing skill, concept पे पकड़, वो सब बेहतर थी। ऐसे ही उमेश्वर राणा है, उन्होंने ऑफिसर काडर में सर्व किया है, उनकी लैंग्वेज स्किल, उनकी पर्सनैलिटी सब कुछ ऑलरेडी रिफाइंड है। इसलिए मैंने बोला हर कोई different different socio economic background से आ रहा है, उसकी पढ़ाई अगर सेल्फ स्टडी है तो आप उसको फॉलो मत कीजिए, या अगर किसी ने कोचिंग से निकाला है तो आप रैंडम आप कोचिंग में मत घुसिए, आप देख लीजिए आपका क्या पोटेंशियल है। हो सकता है आप सेल्फ स्टडी से ज्यादा जल्दी निकाल सकते हैं रादर देन कोचिंग, है ना। और कोई बच्चे कोचिंग से, फ्रेशर के लिए रिक्वायर्ड है कि वो लोग कोचिंग करें, उससे क्यों है, ऐसा नहीं हमसे कर ले, कहीं से भी कर लीजिए, जहां आप रहते हैं वहां से कर लीजिए। क्यों? उससे आपको इस पूरे पेपर के बारे में, ये सब्जेक्ट्स के बारे में, ये प्रोसेस के बारे में जल्दी पता चल जाएगा, जो सेल्फ स्टडी से धीरे धीरे पता चलता है। सेल्फ स्टडी से हर काम क्योंकि आपने खुद करना है और अपने एक्सपीरियंस से सीखना है, तो उसमें टाइम लगता है। जो सेल्फ स्टडी नहीं कर रहा, जो कहीं भी कोचिंग कर रहा है, अच्छी जगह कर रहा है, एवरेज जगह कर रहा है, खराब जगह कर रहा है, एटलीस्ट उनको डायरेक्ट किसी का हैंडमेड एक्सपीरियंस मिल जाएगा, जिससे उनका टाइम बचता है। सेल्फ स्टडी से ऐसा नहीं है कि जो कोचिंग कर रहे हैं सबका सिलेक्शन है। सेल्फ स्टडी अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो, आपके सिलेक्शन को फास्ट करती है, प्रोवाइडेड अगर आप पढ़ने वाले हो, राइट। तो सबका सिलेक्शन इंश्योर करती है ऐसा कुछ नहीं है। जो पढ़ने वाला है उसके सिलेक्शन को फास्ट करती है, उसके सिलेक्शन को ईजी करती है। वो बच्चा जो पढ़ने वाला है वो वैसे भी निकाल लेता है शायद 5 साल में, अब कोचिंग के थ्रू वो 1 साल में निकाल लेता है, इतना ही डिफरेंस है। ऐसे ही जो महिलाएं हैं जो घर पे बहुत अच्छी स्टडीज करी है, शादी हो गई है, बच्चे हो गए हैं, या इन सारी पारिवारिक जिम्मेदारियों में इन वन और दी अनदर डिग्री फंसी हुई हैं, उन लोगों को भी सेल्फ स्टडी के लिए, क्योंकि क्यों मैं इनको सेल्फ स्टडी मना करता हूं, क्योंकि एक वर्किंग प्रोफेशनल के पास जो इफेक्टिव आवर्स, वैसे तो बच्चे बोल देते हैं कि 5 घंटे, इफेक्टिव आवर्स 3 से 4 ही हैं। अगर कम टाइम है तो आप ऐसे प्रोसेस को चुनिए जिसमें आपका समय बचे, तो कोचिंग आपके समय को बचा लेती है, इत, इतना सा काम करती है। तो इससे जो लोग इस तरह से एक्स सर्विसमैन है, अभी एक दो साल है रिटायरमेंट में, उन लोगों को तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। जो कॉलेज में जाता हुआ विद्यार्थी है जिसका सन 2024 में फाइनल ईयर कंप्लीट होगा, दो तरह के विद्यार्थी हैं। जैसे कुछ मेरे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 19 साल से इस तैयारी को शुरू किया, उन्होंने इस साल पहले अटेम्प्ट में आईएएस के prelims को निकाला। और ऐसे ही मेरे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने 19 साल की एज में तैयारी को शुरू किया, 22 साल की एज में जब वो कॉलेज से पास आउट हुए, इंजीनियरिंग से पास आउट होते होते उनमें से बहुत सारे लोग आईपीएस लगे, उसमें से बहुत सारे लोग डीएसपी लगे, एसडीएम लगे और यंग एज में पेपर को निकाला। इस पेपर में आपको टाइम देना पड़ेगा, तो मींस टाइम आप कॉलेज के पास आउट होने के बाद देंगे, जो आपके लाइफ के और यूथफुल ईयर्स हैं, या आप कॉलेज के टाइम पे तैयारी शुरू कर देंगे ताकि बाद में आपको समय कम देना पड़े। हो सकता है इमीडिएटली कॉलेज के बाद भी आपका सिलेक्शन हो जाए, हो सकता है कॉलेज से निकल के एक साल में आपका सिलेक्शन हो जाए। तो आप अगर कॉलेज में तैयारी को शुरू करते हैं, आप जल्दी इस प्रोसेस को कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये फायदा है अर्ली स्टार्टर का। तो जो लोग 19 साल 20 साल की एज ग्रुप में है, उन लोगों को ये तैयारी शुरू करने का अप्रोप्रिएट टाइम है। पेरेंट्स कई बार बहाने मारते हैं, जी बच्चा कॉलेज में बहुत बिजी है, बहुत पढ़ाई है। हमने इतने अच्छे अच्छे कॉलेजेस से पढ़ा है, किसी भी कॉलेज में बहुत हैवी नहीं है। हमारे स्टूडेंट्स आईआईटीज में पढ़ रहे हैं। अब आईआईटी से ज्यादा तो वर्क प्रेशर कहीं नहीं होगा। इतने वर्क प्रेशर में भी उन्होंने तैयारी को परस्यू कर लिया, यूपीएससी की तैयारी को, और फाइनल ईयर तक आते आते यूपीएससी को क्वालिफाई भी कर लिया। तो मींस अब इससे ज्यादा प्रेशर तो हिमाचल में और किसी कॉलेज में नहीं होगा। तो हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि अगर आप इन 19-20 साल की एज ग्रुप में तैयारी शुरू करते हैं, आपका माइंड ज्यादा शार्प है। मेरी एज ग्रुप में करोगे, मेरी एज ग्रुप में माइंड रह ही नहीं जाता है। तो आपका माइंड ज्यादा शार्प है, ज्यादा काम है, ज्यादा फोकस्ड है, ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, आप जल्दी चीजों को पिक कर लेते हो, एनर्जी लेवल बहुत ज्यादा है, स्टेमिना बहुत ज्यादा है, देर तक पढ़ सकते हो। ये धीरे धीरे डिक्लाइन कर जाएगा। तो जितना देर से इस तैयारी में घुसोगे उतना ज्यादा आप अपनी जो है इन सारी एडवांटेजेस को लूज करते चले जाते हैं, राइट। तो इसलिए मैं ये सारी बातें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इन पहलुओं पे कोई बात नहीं करता। ये जो अलग-अलग तरीके हैं जिससे पेपर निकलता है, सब एकेडमिक्स की बातें करते हैं। ये जो नॉन एकेडमिक है, जिस जो ये बताता है कि एकेडमिक को कैसे जाना चाहिए, उसके ऊपर हमें बात करना ज्यादा जरूरी है, राइट। तो इस बात का आप लोग ख्याल कीजिए कि आपकी जो पोजीशन है वो क्या पोजीशन है, आपको कौन सा मॉडल सूट करेगा। फिर भी यदि आपको समझ नहीं आता तो मैंने कई जगहों पे बोला है कि आप लोग हमें फोन कर सकते हैं, मेरे से बात कर सकते हैं, जिसमें हम आपका इस तरह से डिटेल्ड प्लान ऑफ एक्शन खुद ड्रॉ कर लेते हैं, राइट। तो इन सारी बातों का ध्यान रखिए। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट एक सवाल है और कई बच्चों के जहन में भी आता है कि क्या कोचिंग करनी चाहिए या सेल्फ स्टडी से भी पेपर निकलता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, ये पेपर सेल्फ स्टडी से निकलता है और बहुत सारे लोगों ने हर साल निकाला है, इस बात को नकारा नहीं जा सकता। लेकिन हमें यह देखना है कि रियलिस्टिकली कि अगर मैं एक विद्यार्थी हूं, क्या मेरे को कैसे पता चले कि क्या मैं कोचिंग के लिए बना हूं या सेल्फ स्टडी के लिए। तो मोटा-मोटा मैंने एक प्लान ऑफ एक्शन बताया है जिसके थ्रू आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपके लिए क्या ठीक होगा। कोचिंग के साथ सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसकी एक फाइनेंशियल कॉस्ट जुड़ी हुई है।
तो फाइनेंशियल कॉस्ट है इसकी, इसकी फीस है, कम है ये ज्यादा है ये अलग बात है, लेकिन फीस है, इवन हमारी भी फीस है। तो आप देखिए कि इसके साथ अगर आपकी फाइनेंशियल स्थिति ठीक नहीं है तो शायद आपको हमेशा डर लगता है कोचिंग कैसे करें, इससे अच्छा है कि कुछ किताबें लेके किसी की गाइडेंस में पढ़े, तो उससे बेटर है आप हमसे गाइडेंस लेके चाहे सेल्फ स्टडी कीजिए और हमसे जितना बन पाएगा हम उतना आपको सपोर्ट करेंगे। आप सेल्फ स्टडी कीजिए लेकिन हमारी गाइडेंस के अंदर कीजिए, राइट, क्योंकि हमारे इतने रिच एक्सपीरियंस अगर आपके काम आ पाएगा, चाहे उसकी हमें कोई फाइनेंशियल कॉस्ट नहीं, लेकिन आपको बहुत बड़ा बेनिफिट। तो आपने अगर सेल्फ स्टडी भी करनी है तो हमारे मुताबिक सेल्फ स्टडी कीजिए, उससे आपके सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा ब्राइट हो जाएंगे, राइट। जिसने कोचिंग करनी है, अब कोचिंग आपको एक प्रोसेस बना के दे देती है। प्रोसेस का क्या मतलब है, जैसे अभी मैं आगे डिटेल में भी डिस्कस करूंगा, इस पूरे examination में लगातार जो है हमें अपने गियर को शिफ्ट करना पड़ता है। जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं, हम लोग फर्स्ट गियर पे चलाते हैं, सेकंड गियर पे चलाते हैं, रफ्तार के अनुसार अपने गियर को बदलते हैं। ऐसा ही examination है। आज 18 महीने दूर है पेपर, आज का गियर अलग होगा, आज की डिमांड अलग होगी, आज के पढ़ने का तरीका, सलीका, सब्जेक्ट अलग होंगे, आज का टाइम टेबल भी अलग होगा। 6 महीने के बाद ये टाइम टेबल नहीं होगा, 12 महीने के बाद टाइम टेबल डिफरेंट होगा। तो ये कौन बताएगा कि 6 महीने के बाद टाइम टेबल को बदलना है, 12 महीने के बाद टाइम टेबल को बदलना है? ये पता होने के लिए भी आपको गियर की शिफ्टिंग करनी है। तो मींस अगर आप एक प्रोसेस के अंदर ढल जाते हैं, उसकी वजह से आप सहज रूप में इस तैयारी को फॉलो करते हैं। तो कोचिंग में भी अच्छी कोचिंग जो प्लान्ड वे में चीजों को लेके जा रहे हैं, वो ये प्रोसेस आपका बना देते हैं। आप इस प्रोसेस के अनुसार चलते रहिए, जैसे जो नदी जो है अपनी बस चलती रहती है और एक दिन समुद्र में गिर जाती है, तो नदी को नहीं सोचना पड़ता कि किस रास्ते से जाना है। ऐसे ही कोचिंग आपके साथ करती है, अच्छी कोचिंग आपके साथ करती है कि आपको एक प्रोसेस के अंदर वो ढाल देती है। तो कोचिंग ये काम करती है। दूसरा, जैसे मैंने नदी का ही एग्जाम्पल दिया, अगर नदी इस प्रोसेस में नहीं होगी तो नदी के बहुत चांसेस है कि वो स्पिल हो जाएगी, वो समुद्र तक नहीं पहुंचेगी, वो बिखर जाएगी। इतनी वेलोसिटी होने के बाद भी, इतना पानी होने के बाद भी वो नदी नहीं पहुंच पाती। ऐसे विद्यार्थी हैं, अगर उनको दिशा ना मिले तो जो मैंने बोला कि कोचिंग आपको डायरेक्शन देती है, अगर आपने सेल्फ स्टडी भी करनी है तो हमारी डायरेक्शन के मुताबिक कीजिए ताकि आप अपने पोटेंशियल को ठीक से हार्नेस कर पाए। तो मींस आप में बहुत एनर्जी है, बहुत वेग है, है ना, बहुत रफ्तार है आपकी, बहुत अच्छा कंसंट्रेशन है, बहुत अच्छा स्टेमिना है। अगर आपको दिशा नहीं मिली ये सब वेस्ट हो जाएगा। तो दिशा का सबसे ज्यादा रोल है इसके अंदर। तो direction is the most important aspect of this very examination. तो आपने डायरेक्शन हम लोगों से लेते रहनी है, चाहे आप हमारे स्टूडेंट हैं, पेड बैचेस के नहीं हैं, we are open for any direction, right. तो ये सारी चीजें आपको कोचिंग से मिलती हैं। कोचिंग से मिलता है आपको एक अच्छा मटेरियल, जिसके थ्रू आपको ये पेपर निकालना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि मटेरियल का बहुत बड़ा गेम है, क्योंकि ये सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिन सब्जेक्ट के ऊपर बहुत सारी किताबें नहीं हैं। कुछ चुनिंदा किताबें अच्छी लिखी गई हैं लेकिन उनकी लिमिटेशन है, क्योंकि थ्री स्टेज प्रोसेस है, वो किसी एक स्टेज के एक पेपर को केटर करेंगे, तो एंटायर पेपर को केटर करने वाली किताबें नहीं है, कोई एक सब्जेक्ट को पूरी दृष्टिकोण से पढ़ाने वाली किताबें नहीं है। इसीलिए मटेरियल का बहुत बड़ा अभाव है इन पेपर का। जो किताबें लिखी भी जा रही हैं वो हिमाचल के पर्सपेक्टिव से नहीं लिखी जा रही, वो एक जनरल किताब है जो जनरल इंडियन ऑडियंस के लिए लिखी जा रही है, तो आपके लिए वो सटीक नहीं है। तो इसमें सटीक, ब्रीफ, प्रिसाइज और डायरेक्टेड मटेरियल पढ़ना बहुत आवश्यक है। तो ये सारे चैलेंजेस आते हैं जब आप सेल्फ स्टडी करते हो। सेल्फ स्टडी में एक बहुत बड़ा चैलेंज आता है, लोग कहते हैं कंसिस्टेंसी, मैं कहता हूं मोटिवेशन। मोटिवेशन ना होने की वजह से कंसिस्टेंसी में प्रॉब्लम आती है। मींस अगर आप अपने टारगेट को लेके बहुत हाईली मोटिवेटेड नहीं है तो बहुत ब्राइट चांसेस होंगे कि आप अपने दिन का एक बहुत बड़ा हिस्सा किसी ना किसी चीज में वेस्ट कर रहे होंगे। और यही होती है कंसिस्टेंसी कि मींस अगर आप हाईली पैशनेट नहीं हैं इस पेपर को निकालने के लिए, तभी आप इनकंसिस्टेंट होते हैं। जो व्यक्ति को केवल इस पेपर में, जैसे अर्जुन को हमेशा मछली की आंख और चिड़िया की आंख दिखाई देती थी, अगर आपको वो नहीं दिखती है, आपको पूरी चिड़िया दिखती है, आपको पूरा पेड़ दिखता है, तो आप तो सेल्फ स्टडी के लिए बिल्कुल भी नहीं पढ़े। तो आपकी जो थोड़ी बहुत पॉसिबिलिटी है पेपर को क्वालिफाई करने की, वो केवल कोचिंग पूरा करता है कि कोचिंग आपको दिशा देता है, आपको लगातार डांट लगवाता है, है ना, और जिसकी वजह से आप डायरेक्टेड रहते हैं। तो इन सारी बातों का ध्यान रखना है कि इस पेपर में मोटिवेशन लेवल बहुत ज्यादा होना चाहिए। अगर जिसका मोटिवेशन लेवल लाइफ लॉन्ग, अब कैसे पता चल जाता है मोटिवेशन लेवल का? सिंसियरिटी। यही मोटिवेशन है जो आपको सिंसियरिटी देती है। अगर किसी बच्चे के, अब मैं पूछता हूं कि आपके स्कूल में कितने नंबर आए हैं, आपके 10वीं में कितने आए हैं, 12वीं में कितने आए हैं, ग्रेजुएशन में कितने आए हैं, इनसे किसी की इंटेलिजेंस नहीं पता चलती। इनसे ये जो मार्क्स हैं इनसे क्या पता चलता है आप चीजों को लेके कितने सिंसियर हैं। कि आपको बचपन से एक काम दिया गया था पेरेंट्स द्वारा कि भैया आप पढ़ाई करो, और आपने वही काम ठीक से नहीं किया, यही बताते हैं ये मार्क्स कि you are a sincere candidate और अ नॉट सिंसियर कैंडिडेट. इसलिए जब भी बच्चा हमारे पास आता है, मैं पूछता हूं 10वीं और 12वीं के मार्क्स, लॉजिक क्या है कि उससे मुझे पता चल जाता है ये बच्चा सिंसियर है या नहीं है। जिसके मार्क्स ज्यादा आते हैं उसके सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा हैं, इसलिए नहीं कि वो इंटेलिजेंट है, इसलिए मींस अगर उसको मैं कोई काम दूंगा वो उस काम को करेगा, मींस वो मेरी दी हुई दिशा निर्देश को बहुत सीरियसली परस्यू करेगा। तो ये जो सीरियसनेस है, सिंसियरिटी है, यही आपको मोटिवेशन देती है, या मोटिवेशन की वजह से आपको सीरियसनेस रहती है। तो अगर जो हाईली मोटिवेटेड नहीं है वही बच्चा इनकंसिस्टेंट होगा, वही बच्चा इन सारी चीजों में फंबल भी करेगा, क्योंकि वो इनकंसिस्टेंट है, वो मेहनत ही नहीं करेगा अच्छा मटेरियल ढूंढने की, क्योंकि वो सिंसियर नहीं है, हाईली मोटिवेटेड नहीं है, वो पूरे प्रोसेस को कभी फॉलो नहीं करेगा। ये कैसे पता चल जाएगा? इस वीडियो के माध्यम से। जो बच्चा नोट्स बना रहा है उस बच्चे ने सिलेक्शन ले लेनी है।
इवन दिल्ली के अंदर बैठे हुए बच्चों ने या हिमाचल के रिमोटेस्ट, हमें ऐसे ऐसे रिमोट लोकेशन से फोन आते हैं कि चंबा के किसी रिमोट लोकेशन में है, कुल्लू में है, किन्नौर में, लाहौल स्पीति में, रिमोट लोकेशन में केवल इन वीडियोस और इन सेशन के माध्यम से नोट्स बना के लोगों ने यही जो मैंने बोला डायरेक्शन सेल्फ स्टडी करके इस पेपर को क्वालिफाई किया है और हमको फोन कर करके थैंक्स बोलते हैं कि इन फ्री वीडियो से निकला। ये कैसे निकला? ये फ्री वीडियो तो पचास हजार बच्चों ने देखी है, लेकिन उन पचास हजार में से पांच बच्चों ने कॉपी लेके बैठे हैं, नोट्स बनाए हैं और उन्हीं पांच बच्चों ने सिलेक्शन लेनी है। जो मैंने बताया कि सत्तर हजार में से चालीस हजार बच्चा तो पेपर देने भी नहीं पहुंचता, वो है examination की शक्ल भी नहीं देखेगा फॉर्म भरने के बाद। यही लैक ऑफ सीरियसनेस है, यही सिंसियरिटी है, यही निर्धारित करेगा कि आप लाइफ में एक आईएएस ऑफिसर बनोगे या आप लाइफ में पूरी लाइफ एक स्ट्रगल से गुजारोगे। और एक चीज मैं जो बार बार कहता हूं कि जीवन में प्रयत्न आपको जरूर करना पड़ेगा, आपको हार्डवर्क जरूर करना पड़ेगा। जितना जल्दी लाइफ में आप हार्डवर्क करोगे उतना हार्डवर्क कम करना पड़ेगा। जितना ज्यादा आप चीजों को टालोगे, मटोलोगे, प्रोक्रेस्टिनेट करोगे, उतना लाइफ लॉन्ग स्ट्रगल और हार्डवर्क फिर करते रह जाओगे, राइट। तो सही टाइम पे हार्डवर्क करना इज समझदारी, इज विजडम, इज सिंसियरिटी. इस चीजों को आपने बहुत गौर फरमाना है। अदरवाइज आपको लोग सब कहते हैं कि ये किताब पढ़ो, किताब पढ़ो, कैसे पढ़ो, क्यों पढ़ो, क्यों ना पढ़ो, उसके पीछे की ये सारी कहानियां हैं। दूसरी बात जो बच्चों को काफी कंफ्यूज करती है कि जी कोचिंग ऑनलाइन लें कि ऑफलाइन लें। अलग अलग मत है, किसी कोई भी एक मॉडल ठीक नहीं है। जैसे मैंने बोला कुछ वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, हाउसवाइफ हैं, वो अपने शहर को नहीं छोड़ सकते, वो लोग जरूर ऑनलाइन कोचिंग लीजिए, वो रीजनेबल है। हम लोगों की ही ऑनलाइन कोर्स मात्र पच्चीस हजार का है, जिसमें एक्सेप्ट ऑप्शन सब कुछ इस कोर्स का हिस्सा है। तो ऑनलाइन बहुत रीजनेबल है, आपको शहर छोड़ने की जरूरत नहीं है, आपको फ्लेक्सिबिलिटीज है। ऑफलाइन कोचिंग वो बच्चा ले, पहली चीज ऑफलाइन की फीस ज्यादा होती है, तो जिसकी फाइनेंशियल कैपेबिलिटी थोड़ी बेटर है वो ऑफलाइन कोचिंग ले ले। ऑफलाइन कोचिंग से आपको हमसे मिलने का मौका मिलता है, एक्सपोजर मिलता है, सारे टीचर्स की पर्सनैलिटी देखने का मौका मिलता है। ये बहुत लर्निंग है, क्योंकि every teacher here is a very very learned gem. साथ ही साथ आपको एक बहुत अच्छा पीयर ग्रुप मिलता है। कोई बच्चा आईआईटी से आया हुआ है, कोई एनआईटी से आया हुआ है, कोई सेंट बीन से, कोई धर्मशाला यूनिवर्सिटी से, कोई एचपीयू का टॉपर है। इतने अच्छे लोगों के बीच में बैठ के लाइब्रेरी में बैठोगे तो कितने सारे आपको वो बच्चे मिलेंगे जिन्होंने आईएएस के इंटरव्यू दिए हुए हैं, एचएस के इंटरव्यू दिए हैं, कुछ लोग सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, Test Series लिखने आए होते हैं। इस कैलिबर के आपको लोग मिलेंगे। तो इससे आपको एक अच्छा एनवायरनमेंट और इकोसिस्टम ऑफलाइन ऑफर करता है। तो ये सारी चीजों में थोड़ा आपको देखना है, फाइनेंसेस इन्वॉल्व है, आपको देखना है आपको क्लाइमेट क्लाइमेट सूट करता है या नहीं करता। इन सारी चीजों के बाद आपने निर्णय लेना है, राइट। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको आपकी डिसीजन मेकिंग में हेल्प करेंगी और एक बेहतर डिसीजन तक पहुंचने में मददगार साबित होंगी। अब हमने स्ट्रेटेजी क्या ले डाउन करनी है, सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा। ये सारी चीजें हैं कि जब तैयारी शुरू की जाए तो किन बिंदुओं को सोचा जाए। दूसरा हिस्सा है जब आपने तैयारी शुरू कर दी है और इन सारे बिंदुओं पे इन सारे बिंदुओं पे गौर फरमा लिया है। अब हम नेक्स्ट स्टेज में जाएंगे कि what we are out to do. अब इसके अंदर ये चार स्टेजेस लिख दीजिए कि अगर पेपर निकालना है तो ये चार पहलू हैं जिन पे लगातार आपको मंथन करते रहना पड़ेगा। पहली स्टेज है, इस पेपर में जब भी आप शुरू कीजिए तो कभी भी बड़ी-बड़ी किताबें, मोटी-मोटी किताबें नहीं पढ़नी है, बहुत बुनियादी किताबें पढ़नी है, बेसिक से शुरू कीजिए। तो बेसिक के लिए एनसीईआरटी से बेहतर इस दुनिया में कुछ नहीं है। बे-, बेसिक के लिए हम लोगों ने एनसीईआरटी, आप इसी डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक लिंक मिल जाएगा जिसमें free NCERT सीरीज आरंभ सीरीज है, इसको आप फॉलो कीजिए। इस आरंभ सीरीज में हमने एनसीईआरटी के 50 लेक्चर्स अलग-अलग फैकल्टी ने वही सब्जेक्ट जो एचएस और आईएएस पेपर में आते हैं, जिसमें हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, साइंस है, ये सारे सब्जेक्ट को हम लोगों ने पढ़ाया है। इन सब्जेक्ट से आपका कोर बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनेगा। आप बेसिक से एक बार पढ़ लीजिए। इस बेसिक को पढ़ने के बाद चाहे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, हमारे साथ कोचिंग कर रहे हैं, अब लाइन ऑफ एक्शन सेम होगा, बस सेल्फ स्टडी वाले को थोड़ा सा स्ट्रगल ज्यादा होता है क्योंकि उसने सारे कॉन्सेप्ट खुद पढ़ने हैं, खुद समझने हैं, खुद मटेरियल को जुटाना है। अगर किसी को मटेरियल में हेल्प चाहिए तो हमारे पास एक कंसोलिडेटेड मटेरियल है, उसके लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में लिखा गया है। उसके अलावा आप जो है ये बेसिक्स के लिए इन एनसीईआरटी के फ्री वीडियोस को हर बच्चा देख सकता है, जिससे उसको ये पता चल जाएगा भैया तैयारी को कैसे करना चाहिए, क्या दृष्टिकोण होता है एक सिविल सर्वेंट का जब वो अलग-अलग सब्जेक्ट को परस्यू करता है। क्योंकि एनसीईआरटी तो आपने स्कूल में भी पढ़ी है, लेकिन स्कूल में जब आपने एनसीईआरटी आपके टीचर ने पढ़ाई है, आपने पढ़ी, आपने कभी नहीं सोचा था इस एनसीईआरटी को पढ़ के एक दिन आईएएस ऑफिसर बनना है या एचएस ऑफिसर बनना है। आपने तब एनसीईआरटी इसलिए पढ़ी थी क्योंकि आपने छठी, सातवीं, आठवीं का एग्जाम को क्वालिफाई करना था, राइट। तो इस चीज को आपने समझना है। तो ये एनसीईआरटी आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगी इस सेंस में कि आपको एक बहुत अच्छी स्टार्ट, एक बहुत अच्छी फाउंडेशन बना के दे देगी, आपकी रेंज ऑफ थॉट को बढ़ा देगी। दूसरी स्टेज, अब आपने देखना है ये दोनों स्टेजेस पैरेलल चलेंगी, जिसमें आपने देखना है कि अब इस पेपर की तासीर को मैंने आपको समझाया, अब आपने अपना एक टाइम टेबल ड्रॉ करना है। टाइम टेबल ड्रॉ करते करते आपने नजर में यह भी रखना है कि इस पेपर के अंदर रिक्वायरमेंट क्या है। इस पेपर के अंदर जीएस है, सामान्य ज्ञान है, इस पेपर के अंदर HPGK है, इस पेपर के अंदर आपका करंट अफेयर है, इस पेपर के अंदर आपका सी सेट है, इस पेपर के अंदर आपके लिखने वाले पेपर है तो आंसर राइटिंग है, इस पेपर के अंदर आपके पर्सनैलिटी टेस्ट है तो इंटरव्यू भी है। तो इस पेपर के अंदर काफी सारी चीजें हैं जिनमें आपको गौर फरमाना है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपके टाइम टेबल का हिस्सा भी बनेंगी। इसी को मैं बोलता हूं कि बैलेंस योर प्रिपरेशन, इन सारी चीजों को मद्देनजर में रखिए। अब कौन सी चीज कब करनी है इसका एक उचित समय है, एज इफ फॉर नाउ हम इन दोनों के ऊपर अभी काम नहीं करेंगे, तो इनको अभी हम लोग साइड रख सकते हैं, यहां से चीजों को शुरू कर सकते हैं। मींस आपने रोजाना बेसिस पे जनरल स्टडीज, अगर आप खुद तैयारी कर रहे हैं तो इसको आप चार से पांच घंटा पढ़ेंगे रोजाना बेसिस पे। पहले एनसीईआरटीज पढ़ेंगे, फिर जो मैं बोलता हूं हमारा मटेरियल या आपके पास जो भी बुक सेट हैं जिसका एक डिटेल वीडियो हम लोग बनाएंगे, उन बुक सेट को भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, तो इनके थ्रू भी आपको हेल्प मिलेगी। साथ ही साथ आपको HPGK की एक बहुत पॉपुलर बुक है बलोखरा हिमाचल में, उसको आप पढ़ सकते हैं। उसको नहीं पढ़ना तो हमारे पास एक HPGK की अलग से किताब है जिसके अंदर एक हजार प्रैक्टिस के क्वेश्चंस हैं विद सॉल्यूशन, वो भी आपको हेल्प करेगी। ये भी आपका दिन का एक हिस्सा होना चाहिए। ऐसे ही आपको प्री और मेंस दोनों के करंट अफेयर को पढ़ना चाहिए। इसको हेल्प करने के लिए हमने आपको इन करंट अफेयर्स के लिए ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं। हमारी मंथली मैगजीन है जो हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, प्री और मेंस के करंट अफेयर, ये भी हम आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोगों ने आप लोगों के लिए रखे हैं। अब आपकी जो शुरू की तैयारी होगी वो इनके ऊपर आधारित होगी कि शुरू में आपने अपने कॉन्सेप्ट, अपने बेस के ऊपर तीन से चार महीना काम करना है। उसके बाद जिसको मैं बोलता हूं गियर को शिफ्ट करना है। अब आपने काफी सारे बेसिक सब्जेक्ट्स पढ़ लिए हैं, अब आपको जरूर अपनी पर्सनैलिटी को भी ग्रेविटी देनी है। अब हमने देखना है हमारी पर्सनैलिटी में कौन-कौन से ऐसे, अ, इंपॉर्टेंट तत्व हैं जिनको अगर ऐड कर दिया जाए तो आप इस पेपर को सरलता से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो मींस आपने पर्सनैलिटी टेस्ट में किन चीजों का ध्यान रखना है? आपने पर्सनैलिटी टेस्ट में ध्यान रखना है कि आपके पास कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए। अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है तो उसको अच्छा कीजिए। कम्युनिकेशन दो प्रकार से होता है, एक वर्बल है, एक नॉन वर्बल है, एक रिटन है। वर्बल है, आप बोलते कितना अच्छा है, आपका उच्चारण कितना अच्छा है, आपके बोलते वक्त सहजता कितनी है, आपका तेज कितना है बोलते वक्त, ये सारी चीजों का ध्यान रखना है। दूसरी बात, आपने इस चीज का अभ्यास भी करना है, प्रैक्टिस भी करनी है। दूसरी बात, कम्युनिकेशन के साथ साथ आपने देखना है आपकी बॉडी लैंग्वेजेस कैसी है, क्या वो एक नेगेटिव है, आपके फेशियल एक्सप्रेशंस कैसे हैं, इनके पे भी गौर फरमाना है। तीसरी बात, आप लिखते कैसे हैं। कम्युनिकेशन एक रिटन कम्युनिकेशन भी होता है। भाषाओं के ऊपर, आपकी लैंग्वेज के ऊपर, आपकी राइटिंग के ऊपर भी आपकी पकड़ होनी चाहिए, क्योंकि वो आपको आंसर राइटिंग में हेल्प आउट करेगा। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है पर्सनैलिटी का। एक पर्सनैलिटी का इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको मैं बार-बार बोलता हूं, मॉडेस्टी, या एक व्यक्ति हम्बल होना चाहिए। तो अगर आप मॉडेस्ट नहीं है, हम्बल नहीं है, हाई हेडेडनेस आपके अंदर है, वो आपकी बातों में, वो आपके इंटरव्यू में झलक जाएगी। तो धीरे-धीरे आपने दिखावा नहीं करना है, कोशिश कीजिए कि अपने को मॉडेस्ट एक इंसान बनाइए। जितना आप ये पढ़ाई को पढ़ते जाओगे, आप अपने आप मॉडेस्ट होते जाओगे। जितना ज्यादा आप पढ़ाई में गहरा उतरते हो, जितना ज्यादा आप ध्या-, अध्यात्म में या मेडिटेशन में गहरा उतरते हो, आप मॉडेस्ट और हम्बल होते चले जाते हो।
इस पहलू पे जरूर वर्क करना है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो आपकी वाइब्स को इमीडिएटली पकड़ लेता है। अगर आपकी वाइब से इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं पर्सनैलिटी से, तो बहुत चांसेस है कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स इंटरव्यू में नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपके इंटरव्यू में एक हाई हेडेडनेस आपकी पर्सनैलिटी में दिख रही है। एक ब्यूरोक्रेट में सब कुछ बर्दाश्त हो सकता है, लेकिन उसकी मॉडेस्टी, उसकी हम्बलनेस जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होती, राइट। तो इस चीज को आपकी बातों में एक ऑनेस्टी, एक सिंसियरिटी ये दिखनी चाहिए। ऑनेस्टी एंड सिंसियरिटी। कभी भी आप ये मत लिखिए किसी को कि मैं एक ऑनेस्ट व्यक्ति हूं। ऑनेस्ट मींस जनरली लोग पैसों के साथ इसको जोड़ते हैं। ऑनेस्ट मींस है कि जो कमिटमेंट आप अपने से लोगों से कर लेते हैं वो केवल फाइनेंशियल कमिटमेंट नहीं है, वो एक सिंपल कमिटमेंट है, वो होती है ईमानदारी, वो होती है ऑनेस्टी। ये आपके चरित्र में दिखनी चाहिए, आपकी बातों से दिखनी चाहिए, ये हर चीज से झलकती है। जो व्यक्ति इन सारी चीजों पे ठीक होता है वो पैसे को लेके भी ठीक होता है। तो ऑनेस्टी आपके हर चीज में झलकती है। तो ये सारे कुछ एट्रीब्यूट है अपनी पर्सनैलिटी पे, जो धीरे-धीरे कोशिश कीजिए अपनी पर्सनैलिटी पे आप उतार पाए। तो इन सारे पहलुओं पे आप लोगों ने काम करना है। इसके अलावा जैसे मैंने बोला, अब आपकी प्रिपरेशन, अगर ये सारे काम करते हैं तो आपने बैलेंस करना है अपनी प्रिपरेशन को। समय-समय पे गियर शिफ्ट करेंगे, मींस अलग-अलग स्टेजेस हैं इस पेपर में। शुरू की स्टेज है जिसको मैंने बोला कि आपने एनसीईआरटी को पढ़ के अपनी फाउंडेशन को बिल्ड करना है, फिर आपने बेसिक बुक्स या आप बोल सकते हैं हमारा मटेरियल, कुछ भी जो आपको बेहतर लगे उनको पढ़ना है और अपना एक कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है। सेकेंड स्टेज में आपने एमसीक्यू प्रैक्टिस करने हैं, जो फ्री सेशन है हमारे यूट्यूब पे उनके थ्रू। ऐसे ही हमने फ्री में आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाई है, उसको फॉलो करना है। Third part is your notes making. ये तीन काम आपने सेकेंड स्टेज में करने हैं। थर्ड स्टेज के अंदर और इसी स्टेज में आपने सी सेट के ऊपर काम करना शुरू कर देना है। थर्ड स्टेज के अंदर आपने इन सारी चीजों को इंटेंसिव रिवीजन में डाल देना है और प्री और मेंस की इंटेंसिव रिवीजन आप लोगों ने करनी है, राइट। तो ये तीन स्टेजेस को आपने इस तरीके से फॉलो करना है कि intensive revision, answer writing, MCQ session, तो लगातार गियर शिफ्टिंग आपकी होती रहनी चाहिए। अब किस महीने में ये गियर शिफ्टिंग होगी डिपेंड करेगा कि आप कितने महीने में ये टाइम खत्म करें। आपने एक चीज का ख्याल रखना है, अब शुरू करेंगे अगर आप 2023 में, तो 2024 के मार्च ऑनवर्ड आपकी ये वाली स्टेज आ जाएगी। March onward is the stage for intensive revision. इस चीज का आपने ख्याल रखना, तो आप अपने टाइम को इस मुताबिक आप प्लान कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी को कोई भी मदद चाहिए तो I am available for you, for your to make to help you in making your time table, to help in devising a strategy which is customise for you. तो उसके लिए I am available. मैं बच्चों के साथ स्ट्रेटेजी सेशन इस तरह के लगातार करता रहता हूं। मैं टेलीफोनिक फोनों पे आप लोगों के पास अवेलेबल हूं। इसके अलावा हमारा एक ऑफिशियल नंबर है जिसके थ्रू आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं।
इस नंबर पे आप कॉल करके अपनी जो है एक अपॉइंटमेंट, टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, क्योंकि मैं कई बार सेशंस में होता हूँ, क्लासेस में होता हूँ, मैं फिर आपको एक टाइम दे दूंगा, उस टाइम पे हम लोग जो है बात कर लिया करेंगे, राइट। तो इस तरह से अगर आप तैयारी को शुरू करते हैं तो एक वेल अवेयर तैयारी है। इस तैयारी में आपको सक्सेसफुल होने के चांसेस ज्यादा हैं। जो मैं फिर से लास्ट में एक बार रिपीट करता हूं, जो मैंने बात स्टार्टिंग से शुरू करी थी कि तैयारी आप जब करें तो तैयारी में इस बात का बहुत ध्यान रखें कि आप अपने यूथ के बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स इस तैयारी को दे रहे हैं, तो इन सालों को आपने खराब नहीं करना है। तैयारी करनी है तो पूरी शिद्दत से करनी है, नहीं तो किसी और ऑल्टरनेट करियर को आप पैरेलली बिल्ड कीजिए, लेकिन अपने समय को ना नष्ट कीजिए, अपने पेरेंट्स के पैसे को, अपने पेरेंट्स की उम्मीदों को बिल्कुल ना नष्ट कीजिए। इस चीज का बहुत ख्याल रखिए। ऑलराइट, चलिए जी, धन्यवाद, थैंक्स।